हेग वीडियो आपको एंड तक देखना चाहिए अगर आपको कुछ भी सवाल हो अब आपको सब क्लारटी मिल जाएगी तो शुरू करते हैं आज का सेशन लेकिन उससे पहले मैं कहूंगा तुरंत ही नीचे जो लाल में सब्सक्राइब देखा है उसके जाकर प्रेस कर लिजे वहनना आप मिसकरें कावी सारे एक्साइटिंग न्यूस, रिव्यूस, कार कंपर्जिन, बाइक कंपर्जिन जो माप तक पहुंचाते हैं रोजा न वह भी केवल हिनी में है तो शुरू करते हैं आज का सेशन, लेट्स गो दोस्तों, होंडा सेटी 2020 जस्ट लॉंच हो गई है तीन वेरिंट्स में आती है वी, वी एक्स, जेडेक्स ये तीनों वेरिंट्स आपको अक्रॉस दरेंज मिलेंगे तो अगर आप पेट्रोल, बैन्यूल, पेट्रोल, और पेट्रोल के अलावा डीजल भी अगर आप कंसेडर करते हैं तीनों में आपको ये मिलेंगे और इनकी प्राइजिंग में आपके लिए यहाँ छोड़ दी है तो आप अच्छे से प्राइ अगर हाँ इसे कॉंपेटिशन से कंपेर करेंगे तो ये काफी competitive है और होंडा सिटी ने बहुत ही जबरदस प्राइजिंग इंट्रॉस किया एक और एक चीज आपको बता दूँ ये कहीं पे भी उन्होंने कहा नहीं कि इंट्रॉड़क्टरी प्राइजिंग है तो आम शू इस्पर्क प्योर्लि आपको चार एर्बाग οंडDie राते है आपको आपको इस मोडल में भी मलता है तो सब्सक्री मोडल इंट्रॉस rubber जो आपको बताático मोर्ल में भी होग एक फाइजग अमले करेंटी हो ऐंटा है तो भी टो एक चीज एज़ एंचर पूर किए कि जो कहीं पे भी compromise नहीं होगा और यह सेम चीज आपको V model में भी मिलेगी तो 12 लाग रुपे में मेरे हिसाब से यह बहुत ही अच्छा package हो जाता है अगर आप दुसरी गाडियों से compare करें इसको एक और एक important चीज यह कहना चाता हूं कि अगर आप एक variant उपर लेते हैं VX इसमें करता हूं आपके लिए link चोड़ता हूं नीचे in the eye button यह i button पर चोड़ूँगा है नीचे description दोना जगा चोड़ देता हूं आपके लिए link उसे जरूर जाके देख लीजे motoroctane.com पे हमने सारे वेरिंट्स को अच्छे से explain के आपके लिए तो आपको exactly पता चलेगा कौन से वे अब हंडा सेटी में आपको दो इंजिन आप्शन आते हैं एक है 1.5 लीटर पेट्रोल 6-speed manual या CVT के साथ उपलब्द है और दुसरा है 1.5 लीटर डीजल यह केवल 6-speed manual के साथ उपलब्द कराया गया अगर overall हम बात करें in terms of performance की तो तीनों इंजिन काफी अच्छे in terms of performance आप एक आपको दिकत निया है कि मुझे परस्नली अगर एक एक अच्छे च्छोज करनी है इस दिद ऑट्माटिक च्छे वेरास अगर आप पीछे बैठ के जा रहे है तो य। आपका ड्राइविंग कितना है अगर आपकी ड्राइविंग अगर पचास-साथ किलोमेटर से जात ह अगर आपकी ड्राइविंग उससे कम है और आपकी मिलमिलिस्टिक ड्राइविंग है तो पेट्रोल मेक्स अलोट मोर सेंस वहाँ पे लेट्स आइड आउन तो दे नेक्स अस्पेक्ट इन दोनों इंजिन्स का परफॉर्मेंस अच्छा है माइलेज भी अच्छा है पेट्रोल आपको लगबग मैन्यूल आपको सिटी में देगा बारा से चौदा का आवरेज और जो सीवी टी है वो भी लगबग उतनी ही माइलेज देता है वेरस डीजल आपको 16-18 का आवरेज देगा इन सिटी हाईवेज पर अगर हम सिटी की बात कर ले तो आपको 15- 17 मिलेगा इन पेट्रोल वेरस अगर आप एकदम प्यार से 80 पर चलते तो आपको 20 तक का आवरेज भी मिल सकता है अगर हम बात करें डीजल की तो डीजल आपको देगी close to say 22 to 24 km per liter on the highway तो यह fuel efficiency figures of this car, दोनों के petrol डीजल, दोनों का clutch एकदम light है, gear shifts एकदम smooth है, तो आपको दिक्कत नहीं है गिया at any given point of time अब अगर हम design की बात करें of the Honda City, तो यह काफियत तक inspired है from the Honda Civic and Accord आपको कहीं कहीं अमेज की भी जलकियां दिखाई देगी, तो यह एक family look मिल जाता है on the new generation city साथ में आप यह भी notice करो कि जो top end model आते हैं उसमें आपको 9 LEDs आते हैं on the head lamp जिसमें से 6 चलते हैं on low beam और 3 activate होते हैं on high beam जो lower variants से उसमें आपको projector lamp पाती हैं उसमें आपको you know you don't get the LED lights underneath आपको fog lamp दिये हो हैं इसमें, साथ में आप यह भी notice करोगे कि side से जो Honda City का look है वो बहुत जादा नहीं बढ़ला है compared to the previous car तो इस वज़े से वो familiarity जो आपको चाहिए Honda City की वो अभी भी बरकरार है इसमें rear से इसके look change हो गए, यह पहले से काफी अलग लगती है and this is a fresh look जो Honda ने दिया है to the new generation city इंटीर्स में भी अगर आप Honda City में जाते हैं तो यहां पे आप features देखोगे कि इसको touch screen मिलता है, 8-inch का Android Auto, Apple CarPlay, reverse parking camera camera में भी 3 modes है, एक wide, एक very close और एक normal mode और साथ में आपका जो camera quality is decent, not the best of the lot इसके अलावा आप notice करोगे आपको एक 7-inch का TFT display भी दिस्पले भी दिया हुआ है on the front, जो आप basically change कर सकते हो, customize कर सकते हो कि आप आपको कई navigation देखना है या आपको, you know, you want to see something else तो आप हर आप थींज कर सकते हो, customize कर सकते हो, जो इसी गाड़ी में दिया हुआ है in this segment, जो top-end model आता है, उसमें speakers की quality भी बेटर है compared to the lower variance, क्योंकि यह better quality music system दिया हुआ है speakers दिये हो है, on the top-end model, इसमें आपको leather upholstery मिलती है और साथ में आपके पास storage spaces भी काफी है, front में, rear में, rear की seat इसकी सब से spacious है in this segment, most comfortable seat रादर, अगर मैं spacious थाही word नहीं है most comfortable seat है इस segment में, क्योंकि आपको seat का comfort अच्छा मिलता है, space भी अच्छी खासी मिलती है साथ में जो आपको, मानली जब नॉर्मल गाडी में बैठते हैं, तो आपके पैर ऐसे जाते है इसमें आपके पैर ऐसे रहते हैं, जिस वज़े से आप जादा कमफोर्टिबली बैठ पाओंगे on a longer duration, तो यहां पे comfort का अच्छा ध्यान दिया हुआ है इसमें headrest भी बड़े साइज के, जिस वज़े से काफी comfortable हो जाता है तो sit in the car, boot space भी गाडी की काफी बड़ी है, so there's no sort of compromise in the quality space, features, specifications काफी जबर्दास है on the Honda City, as in overall package अगर मैं बात कर लूँ तो अब सवाल यह उठता है कि आपको Honda City लेनी चाहिए नहीं, मेरे हिसाब से it's a big yes अगर आप खुद चला रहे हैं, तो petrol CVT is the best choice वेरास अगर आप पीछे बैट रहे हैं, okay, then in that case pick whatever is your requirement के हिसाब से, पर अगर majorly अगर आप City में चला रहे हैं, तो petrol CVT makes the most sense आज के तारीख में, यह है हमारा आज का एक क्विक वीडियो on the Honda City 2020, मैंने आपके लिए अपके लिए अल्ड़ी एक 15 से 20 मिट का वीडियो बनाया on the city, लगबग 25 मिट का वीडियो बनाया on the city and verna, वो जाके देख लो, आपको साब जो भी और सवाल बचेंगे न, आपको सारे जवाब वहां मिल जाएंगे मेरे हिसाब से VX एक परफेक्ट चॉइस है in terms of variant, अगर आपको सारे features जो चाहिए, best value for money aspect पे चाहिए, तो VX मेरे हिसाब से परफेक्ट चॉइस है, इवन V-Variant एक अच्छा उपग्रेड है उन लोगों को जो लोग Amaze जैसे model लेक्रे है, Amaze या फिर Desire जैसे model लेक्रे है, उनको एक अच्छा उपग्रेड मिल जाता है with the V-Variant, जो काफी smart चीज़ की है from Honda, तो थोड़े एक्स्रा cost पे आपको एक मेजर अपग्रेड मिल जाता है in fact, जो लोग SUVs भी देख रहे हैं, maybe, you know, XUV 3OO, Nexon, Venue, उनके लिए भी एक अच्छा उपग्रेड हो जाता है on the Honda City, अगर वो थोड़ा सा बज़ेट और बढ़ाते, with the base model itself, क्योंकि आपको काफी कोच मिल रहा है in the Honda City अगर आपने नहीं दबाया, तो अभी जाएए, सब्सक्राइब कीज़ें तो नो मोटरॉक्ते इन यूट्यूब चैनल, वहना आप मिस्करें काफी सारे exciting news, reviews, car comparison by comparison, जो हम आप तक पहुंचाते हैं रोजाना मिलेंगे कल फिर से एक नए वीडियो के साथ, take care, love you guys